वरुन के समुर्द को ने किया ऐसा काम हर कोई हैरान पीली बीज से फिर चुनाव लड़ेंगे वरुन गांदी क्या वरुन को मिलेगा राहुल गांदी का साथ लोकसवा चुनाव की उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है ऐसे में 80 लोकसवा सीटों वाले राज्जे उत्तरपरदेश में हर उमिद्वार अपनी अपनी तैयारियों में जुट गया है यूपी में कई हाई प्रृफाइल लोकसवा सीटे हैं जिनमें पीली बीज पी शामिल है वर्तमान में पीली बीच से वरुन गांदी भारती जंदा पार्टी की टिकट से सांसद है मगर वरुन का पिछले कुछ सालों का सियासी इतिहास टटोला जाए तो पता यही चलेगा कि वह अपनी पार्टी पर हमलावर नजर आए थे वरुन और उनके समर्थकों के कारेकरम में ना तो भाजपा का जंडा देखने को मिलता था और ना ही भाजपा के किसी वरिष नेता की तस्वीर लेकिन 13 मार्च को वरुन के जनम दिन के अफसर पर समर्थकों ने उनके संसदे कारेले में कुछ ऐसा किया जिससे सियासी गलियारों में हलचल तेज हो गई है क्या है पूरी खबर इस वीडियो में आपको विस्तार से बताएंगे लेकिन उससे पहले आप ये बताएए क्या वरुन गांदी को कॉंग्रेस में शामिल होना चाहिए और हाँ सच्ची और निस्पच्च खबरों के लिए MSTV इंडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले आखिर क्या क्या समर्थकों ने बता दे कि पीली बीस सांसद वरुन गांदी के समर्थकों ने वदवार को उनका जनम दिन मनाया इस मोके की एक तस्वीर सामने आई है जो हर किसी को हैरान कर रही है दरसल तस्वीर में वरुन के समर्थक उनके कारेले में केक कारते वे नजर आ रहे है समर्थकों के पीछे जो पोस्टर लगा है वे कुछ औरी कहानी बयान कर रहा है क्या पेली भी से फिर चुनाव लड़ेंगी वरुन गांदी बता दे कि इस पोस्टर की चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि पिछले कई सालों से वरुन गांदी भारते जनता पार्टी के रंग से दूर थे उनके किसी कारेकरम में ना तो प्रधान मंतरी नरेंद मोधी की फोटो दिखाए दी ना ही भाजपा का रंग और ना ही कमल का फूल दिखाए दिया ऐसे में लोग चर्चा करने लगे थे कि भाजपा इस वार वरुन गांदी को टिकर नहीं देगी मगर बीते एक महीने से वरुन गांदी अपने शोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर पियम मोधी के कारेकरमों की जानकारी शेयर करने लगे हैं और मंच से पियम की तारीफ कर रहे हैं अब ऐसे क्यास लगा जा रहे हैं कि भाजपा और वरुन गांदी में कुछ तो खिचडी पक रही है इस वीच उनके जनम दिन की ये तस्वीर जाहिर करें कि दोनों की बीच की नाराजगी अब दूर हो गई है वरुन के संस्दे कारेले में उनके समर्थकों के द्वारा भाजपा के पोस्टर के सामने केक कारना अब ये कह रहा है कि अगर भाजपा वरुन को फिर से अपना प्रत्याशी पीली भी घोशिच कर दे तो कोई चोंकाने वाली बात नहीं होगी